जी हाँ दोस्तों, आपके अपने YouTube channel super exclamation tutorial पर आपका स्वागत है। आज हम आपको एक इंपॉर्टेंट वैकेंसी के बारे में डिटेल से बताने जा रहे हैं। इस डिटेल को आप अधिक से अधिक स्टूडेंट के पास शेयर करिएगा, जिससे स्टूडेंट जान सके कि यहाँ एक वैकेंसी आई है और अपनी शैक्षणिक योग्यता अनुसार उस फॉर्म को ऑनलाइन साइबर कैफ़े या अपने स्मार्टफोन से फिल कर सके और कंपटीशन में भाग लेकर अपना एक सीट सुनिश्चित कर सके और देश सेवा की भावना को पूरा कर सके। तो फिलहाल देखिए दोस्तों, एसएससी ने अपने वेबसाइट पर एक नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है, जिसमें दिया है कांस्टेबल जीडी यानी कि general duty in central armed police forces. अगर आपको सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है तो उस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। फिलहाल हम यहाँ तो वैकेंसी के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, dates of submission of application online यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन की तिथि दिया हुआ है सत्रह सात दो हज़ार इक्कीस, यानी आज से स्टार्ट होगा और इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस तक चलेगा। आप कोशिश करिएगा फॉर्म को जितना हो सके पहले ही फिल कर लीजिएगा, क्योंकि लास्ट में फॉर्म फिल करने में बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और फिर फॉर्म फिल नहीं हो पाता है। आपके मन में सवाल बन रहा होगा कि पे स्केल कितना होता है, तो पे स्केल बिल्कुल आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से प्रारंभ होगा और उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक जाएगा। इसके अलावा आपको अलाउंस वगैरह मिलेगा और बहुत सारी सुविधाएं मिलती है अगर आप सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस में जॉब ले लीजिएगा। तो वैकेंसी, आपके मन में सवाल बन रहा होगा कि वैकेंसी कितनी है, तो आप बिल्कुल स्पष्ट हो जाइए, इसमें महिला और पुरुष यानी गर्ल्स और बॉयज़ दोनों इस वैकेंसी को फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, B S F, C I S F, C R P F, S S B, I T B P, A R, N I A, S S F में आपको जॉब लगेगी। आपको ये पता ही होगा दोस्तों कि सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स में रिजर्वेशन वगैरह चलता है। एस सी का अलग होता है, एस टी का अलग वैकेंसी आता है, ओ बी सी का अलग आता है, ई डब्ल्यू एस का अलग आता है, यू आर का अलग आता है। तो आप इसको वीडियो को पॉज करके पूरा आप डाटा देख लीजिएगा। फिलहाल मैं तो पूरा टोटल वैकेंसी के बारे में बताऊंगा कि कितना आया। तो देख रहे हैं दोस्तों, टोटल के कॉलम में नीचे हम्म, मेल वाले में बाईस हज़ार चार सौ चौबीस वैकेंसी आया है मेल का, और फीमेल वाले में उसी प्रकार से देख लीजिए, एससी का कितना है, एसटी का कितना है, ओबीसी का कितना है, ईडब्ल्यूएस का कितना है, यूआर का कितना आया है। और आप लास्ट में वीडियो को पॉज करके देख लीजिएगा कि फीमेल में कितना है, मेल का मेल का कितना आया है, और टोटल मेल में वैकेंसी है दो हज़ार आठ सौ सैंतालीस। अगर आप इस दोनों को जोड़िएगा तो टोटल पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर वैकेंसी है। आपको लग रहा होगा कि ये बहुत ही बड़ी वैकेंसी है, बहुत ही बड़ी वैकेंसी नहीं है। 2019, 2018, 2017, 2016 में जितनी भी वैकेंसी आई है उसकी तुलना में बहुत ही कम है। ये 2020 की वैकेंसी है, ध्यान कर लीजिएगा। 2020 में वैकेंसी कोरोना वायरस के कारण नहीं आ पाई थी, उसी वैकेंसी को 2021 में लाया गया है। आप एज लिमिट को भी जान लीजिए। एज लिमिट बिल्कुल 18 से 23 वर्ष के बीच में आपका उम्र है, 18 से 23 वर्ष के बीच में उम्र है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर आप एक आठ, हाँ ध्यान, ये बात ध्यान दे दीजिए, एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक आपका 18 वर्ष पूरा हो जाना चाहिए। और उतना भी समझ में नहीं आया तो ये चुपचाप देख लीजिए, दो आठ उन्नीस सौ अंठानवे से एक आठ दो हज़ार तीन के बीच में आपका जन्म हुआ है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, वरना फॉर्म को फिल नहीं कर सकते हैं। और जानते ही हैं कि इसमें रिजर्वेशन वगैरह चलता है, तो उम्र में भी रिलैक्सेशन मिलता है। एस सी एस टी अगर आप हैं तो आपको पाँच वर्ष का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। अगर आप ओबीसी में आते हैं तो तीन बरस एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। अगर आप गुजरात में दंगा हुआ था 2002 में, उसमें आप अगर पर, उससे आप प्रभावित हैं तो आपको पाँच बरस का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। और जो बच्चा के माता पिता 2002 के गुजरात दंगों में मारे गए थे ओबीसी के, उनमें आठ वर्ष का रिजर्वेशन दिया जाएगा। और एक सर्विसमैन है तो तीन बरस का आप पहले से जॉब किए जा चुके होंगे। आपके मन में सवाल बन रहा होगा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कितनी है, तो बिल्कुल आप जान लीजिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप भारत के कोई भी राज्य के बोर्ड से टेंथ पास हैं या सीबीएसई बोर्ड से पास हैं या आईसीएसई बोर्ड से पास हैं, टेंथ अगर पास हैं तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। गर्ल्स हो या बॉयज़ दोनों फॉर्म फिल कर सकते हैं। किसी भी राज्य के बोर्ड या सीबीएसई बोर्ड से अगर आप टेंथ पास हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको पता ही होगा कि अगर आपके पास आप एनसीसी किए हुए हैं, आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है, तो ये भी आपको पता होगा एनसीसी सर्टिफिकेट कई एक प्रकार का मिलता है, जिसमें एनसीसी सी आता है, NCC B certificate, NCC A certificate, तीन वर्ग में आता है। अगर आप एनसीसी ए सर्टिफिकेट में है तो आपको दो प्रतिशत मैक्सिमम मार्क्स दिया जाएगा एग्जामिनेशन में। अगर आप एनसीसी बी सर्टिफिकेट वाले हैं तो आपको तीन प्रतिशत मार्क्स दिया जाएगा। अगर आप एनसीसी पाँच प्रतिशत वाले हैं, सी वाले हैं तो आपको पाँच प्रतिशत बोनस दिया जाएगा। आप कुल मिलाकर इस वैकेंसी के बारे में जान गए होंगे। और हाँ दोस्तों, एक बात और जान लीजिए, एक बात आपको नहीं बताए हैं। अगर आप, आपका हाइट हाइट मेल के लिए बताने जा रहे हैं, मेल के लिए बताने जा रहे हैं पहले, अगर आप जनरल से आते हैं, ओबीसी से आते हैं, एससी से आते हैं तो आपका 170 सेंटीमीटर हाइट रहना चाहिए। 170 सेंटीमीटर हाइट रहना चाहिए अगर आप जन मेल में जनरल, ओबीसी या एससी से आते हैं तो। अगर आप एसटी से आते हैं यानी शेड्यूल्ड ट्राइब से, अगर आप मेल हैं तो आप एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर लंबे हैं तो अभी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और इससे पहले बताए थे, अगर आप मेल हैं ओबीसी, एससी और जनरल से हैं, आप मेल हैं तो 170 सेंटीमीटर लंबाई रहना चाहिए। आप ध्यान से दोनों डाटा को देख लीजिए, ये ध्यान से देख लीजिए। अगर फीमेल हैं, जनरल, ओबीसी, एससी से आते हैं तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर लंबाई होना चाहिए। एसटी से आते हैं तो 155 सेंटीमीटर लंबाई होना चाहिए। अगल अब हम कितना मिनट में कितना किलोमीटर दौड़ करना है, गर्ल्स लोग यानी कि महिला लोग और बॉयज़ लोग यानी पुरुष लोग को कितना दौड़ करना है, कितना चेस्ट फुलाना है, ये भी बताते हैं। बिल्कुल आप देखिए, मेल लोगों के लिए चेस्ट एक्सपेंशन 80 से पचासी सेंटीमीटर है। मेल लोगों के लिए चेस्ट एक्सपेंशन अस्सी से अस्सी से पचासी सेंटीमीटर है और दौड़ 24 मिनट में पाँच किलोमीटर है। अगर आप जनरल से भी आते हैं, ओबीसी से भी आते हैं, एससी से भी आते हैं, एसटी से भी आते हैं, तो चारों का पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में पूरा करना होगा। आप अभी से ही प्रैक्टिस को स्टार्ट कर दीजिए, आप प्रिपरेशन को भी स्टार्ट करिए, रिटन का भी और फिजिकल और दौड़ सभी का। फीमेल लोगों के लिए चेस्ट एक्सपेंशन नहीं होता है, फीमेल लोग में चेस्ट एक्सपेंशन नहीं करवाया जाता है। रन बिल्कुल देख लीजिए, एक दशमलव छः किलोमीटर आठ दशमलव पाँच मिनट यानी साढ़े आठ मिनट में पूरा करना होगा। आ नहीं, आठ मिनट पचास सेकेंड में आपको एक दशमलव छः किलोमीटर दौड़ को पूरा करना होगा। तो इस सारी डिटेल को आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी डिटेल समझ में नहीं आया है तो SSC GD 2020 से रिलेटेड और भी वीडियो बनाऊंगा, आप उस वीडियो को देखते रहिएगा। फ़िलहाल आप दौड़ और रिटन एग्जाम का प्रिपरेशन स्टार्ट कर लीजिए। अगर आप टेंथ पास हैं और 170 सेंटीमीटर लंबे हैं, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर लंबे हैं, अगर आप एसटी कैटेगरी से आते हैं, मेल हैं, और वोमेन के लिए अगर आप जनरल ओबीसी एससी से एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर लंबे हैं तो आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर लीजिए। और एसटी से हैं 155 सेंटीमीटर है तो आप अपना प्रिपरेशन को स्टार्ट कर लीजिए। फ़िलहाल इस वीडियो को ज़्यादा बड़ा न करते हुए मैं अंत करता हूँ। आप इन, इस इंफॉर्मेशन को अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर करिए और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए। हमारे जितने भी सब्सक्राइबर हैं, अगर आप दो दो भी सब्सक्राइबर बढ़वाइएगा तो मेरा सब्सक्राइबर बहुत बढ़ जाएगा, लेकिन आप ऐसा करते ही नहीं हैं। इतना मेहनत से हम सरकारी जॉब के नोटिफिकेशन का वीडियो बनाते हैं, तो आपको सब्सक्राइब कर देना चाहिए और आप दो तीन लोगों से सब्सक्राइब ही करवा दीजिए। ज़बरदस्ती नहीं करवाना है, कह दीजिएगा कि एक चैनल है जिसमें सरकारी एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन रिलीज़ किया जाता है, हम जानकारी मिलते हुए रहेगा कि कब कौन सी सरकारी नौकरी की वैकेंसी कब आई, कब से फॉर्म स्टार्ट हो रही है, कब समाप्त होगा। तो फ़िलहाल बस वीडियो को अंत करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।